हरे कृष्णा। फाल्गुन माह के कृष्ण पक्ष में पड़ने वाली एकादशी को विजया एकादशी के नाम से जाना जाता है। इस दिन विधि विधान से भगवान श्री हरि की पूजा की जाती है। इस दिन श्री हरि की पूजा करने और उपवास रखने से भक्तों के जन्म जन्मांतर के पापों से उन्हें मुक्ति मिल जाती है और मृत्यु के बाद मोक्ष की प्राप्ति होती है। इस बार साल 2024 में विजया एकादशी का उपवास दो दिन रखा जाएगा, जिसमें 6 मार्च बुधवार को दशमी तिथि युक्त एकादशी रहेगी, जिस दिन सभी ग्रस्त जन उपवास रखेंगे, और 7 मार्च गुरुवार को द्वादशी तिथि युक्त एकादशी रहेगी, जिसे मोक्ष प्राप्ति की इच्छा रखने वाले सभी भक्त और साथ ही वैष्णव संप्रदाय के लोग या इस्कॉन से जुड़े हुए लोग रखेंगे। कभी-कभी एकादशी का व्रत लगातार दो दिनों के लिए हो जाता है। ऐसे में यदि आपकी श्रद्धा हो तो आप दोनों ही दिन एकादशी का उपवास रख सकते हैं। एकादशी तिथि प्रारंभ होगी 6 मार्च बुधवार की सुबह छह बजकर बत्तीस मिनट से और समाप्त होगी 7 मार्च गुरुवार की सुबह चार बजकर सोलह मिनट पर। दशमी तिथि के नियमों का पालन 5 मार्च मंगलवार के दिन किया जाएगा। द्वादशी तिथि प्रारंभ होगी 7 मार्च गुरुवार की सुबह चार बजकर पंद्रह मिनट से और समाप्त होगी 8 मार्च शुक्रवार को एक बजकर बीस ए एम पर। देखा जाए तो 7 मार्च गुरुवार की मध्यरात्रि का ही ये समय होगा। 7 मार्च को सारा दिन द्वादशी तिथि रहेगी और द्वादशी तिथि लगते ही हरिवासर का समय भी प्रारंभ हो जाएगा। व्रत पारण की तिथि और मुहूर्त इस बार दो दिन तक रहेंगे। जो लोग 6 मार्च को उपवास रखेंगे वो 7 मार्च गुरुवार को सुबह नौ बजकर पचास मिनट से दस बजकर पैंतालीस मिनट के बीच में अपना उपवास खोल सकते हैं। किसी कारण से अगर आप इस समय उपवास ना खोल पाएं तो दोपहर में एक बजकर पैंतालीस मिनट से लेकर 3 बजे तक का समय भी व्रत पारणा का रहेगा। वैसे सुबह का समय ज़्यादा उत्तम रहता है, लेकिन आपको ध्यान ये भी रखना है कि 7 मार्च को गुरुवार को सुबह नौ बजकर चालीस मिनट पर हरिवासर का समय समाप्त होगा और मान्यताओं के अनुसार एकादशी व्रत के नियमों के अनुसार हरिवासर का समय जब तक रहता है तब तक उपवास नहीं खोला जाता है। हरिवासर बीतने के बाद ही उपवास खोलना चाहिए। अब जो लोग दूजी एकादशी का व्रत रखेंगे यानी 7 मार्च को उपवास रखेंगे, वो लोग 8 मार्च शुक्रवार को सुबह छह बजकर अड़तीस मिनट से सात बजकर पचास मिनट के बीच में अपना उपवास खोल सकते हैं। इस बार 8 मार्च शुक्रवार को ही प्रदोष व्रत भी रहेगा। जो लोग एकादशी का उपवास और प्रदोष व्रत भी रखते हों उन्हें व्रत का पारणा करते समय खास सावधानी बरतनी चाहिए। व्रत का पारणा करते समय केवल तुलसी पत्र और जल को मुख में डालकर या फिर मौसमी फलों का सेवन करके व्रत खोलना चाहिए। भूले से भी अन्न का या नमक का सेवन पारणा करते समय नहीं करना चाहिए। जो लोग केवल एकादशी का ही उपवास रखते हों वो लोग द्वादशी तिथि को व्रत का पारणा करते समय पहले भगवान को भोग लगाएं और उसी भोग को प्रसाद रूप में ग्रहण करें।
और उसके कुछ देर के बाद आप शुद्ध सात्विक भोजन ग्रहण कर सकते हैं। भूले से भी एकादशी के दिन चावल या चावल से बनी वस्तुओं का सेवन नहीं करना चाहिए। दशमी तिथि से लेकर द्वादशी तिथि तक मसूर की दाल, बैगन का या लहसुन प्याज का सेवन भी नहीं करना चाहिए। दशमी तिथि को ही तुलसी पत्र भी तोड़कर रख लेने चाहिए। जो भी इस दिन भगवान विष्णु की पूजा करके उपवास रखते हैं, उन्हें अपने हर कार्य में सफलता प्राप्त होती है। इस व्रत का उल्लेख पद्म और स्कंद पुराण में भी मिलता है। अपने नाम के अनुसार ही इस एकादशी का व्रत करने वाला सदा विजयी रहता है। प्राचीन काल में कई राजा महाराजा इस व्रत के प्रभाव से अपनी निश्चित हार को भी जीत में बदल चुके हैं। ऐसी मान्यता है कि भगवान श्री राम ने भी रावण से युद्ध करने से पहले अपनी पूरी सेना के साथ इस व्रत को रखा था। इस बारे में और अधिक जानने के लिए आप हमारे चैनल पर आगे आने वाली वीडियो को जरूर देखिएगा। जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जरूर कर लीजिएगा।